तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं the most controversial day of this year के बारे में। जहां गाइस कल बहुत सारे क्रिएटर्स जैसे कि Elvish Yadav, Randomsena, Munawar Faruqui, UK07 rider, Maxtern, इन लोगों के बीच में इतना बड़ा Controversy हो गया कि किसी को कुछ समझ ही नहीं आ रहा है कि कब, क्या, कहां, कैसे हो गया। बट भाई जब तक आपका भाई है आप लोग टेंशन मत करो, मैं आप लोग को एक्सप्लेन करूंगा कि एग्जैक्टली क्या हुआ था। बस स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है यार, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लेना, क्योंकि आप में से आधा से ज्यादा लोग जो वीडियोस को देखते हो वो सब्सक्राइब करके नहीं रखे हो, तो कर लेना प्लीज। तो या तो चलिए अब एकदम शुरुआत से स्टार्ट करते हैं। तो दो दिन पहले एक चैरिटी क्रिकेट मैच हुआ था जहां पर बहुत सारे सेलिब्रिटीज, फॉर्मर क्रिकेटर्स ये मैच को खेले थे एंड इनमें से दो लोग ऑपोजिट टीम्स में थे, Elvish Yadav एंड Munawar Faruqui. अब Elvish Yadav एंड Munawar Faruqui आप लोगों को पता ही होगा, उनके फैन बेसेस का वॉर चलते रहता है, वो लोग के डिफरेंट आइडियोलॉजीज है, तो इसको लेकर कुछ लोग एंटिसिपेट कर रहे थे कि कुछ क्लैश हो सकता है ऑन फील्ड, बट लोगों के एक्सपेक्टेशन से एकदम उल्टा चीज हो गया। ये लोग दोनों आराम से एकदम स्माइल करके एक साथ हग कर रहे थे, बहुत अच्छे मोमेंट्स इन लोग के कैप्चर हुए। इनफैक्ट Munawar को कैप्चर किया गया था elvish के साथ व्लॉग भी बनाते हुए। Also on field Elvish Yadav Munawar को बॉलिंग किए थे, Munawar ने उनको छक्का जरूर मारा था बट एंड में elvish उनका विकेट भी लिए। तो overall everything was very friendly and positive. But जैसे ये इवेंट खत्म हुआ, elvish Yadav को लेकर कुछ सेपरेट ओपिनियंस आने लगे। कुछ लोग बोलने लगे कि भाई ये एक चैरिटी मैच था इसलिए Elvish Yadav Munawar के साथ अच्छे से बिहेव कर रहे थे, but on the other hand कुछ लोग बोल रहे थे कि elvish को उनके साथ ऐसे बिहेव नहीं करना चाहिए था, क्योंकि Munawar अपने पास्ट में स्टैंड अप कॉमेडीज के दौरान कुछ ऐसे कंट्रोवर्शियल जोक्स पास किए हुए हैं जिसको लेकर हिंदूज का सेंटिमेंट्स बहुत हर्ट हुआ है। तो elvish जो अपने आप को कट्टर हिंदू बोलते हैं उनको ऐसे पर्सन के साथ इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए था। तो वन ऑफ the people जिनका ये ओपिनियन था वो थे Randomsena, एंड वो ट्विटर स्पेस में आकर उनके मैनेजर्स, उनको टीम को लेकर बहुत ज्यादा बात करने लगे एंड बीच में वो गालियां वगैरह भी दे दिए थे। कुछ क्लिप्स मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूं शॉर्ट में।
ये एक महीना पहले बोल चुका था कि राघव शर्मा एक दिन ले डूबेगा elvish को। हर गलत चीज को प्रमोट मत किया करो, हर कुछ पैसा नहीं होता है। मेरा कोई कमर्शियल रिश्ता नहीं है। आज तक elvish ने मुझे एक रुपया ना दिया है, ना एक रुपया कमवाया है, ना एक, ना एक बार शाउट आउट दिया है, ना कुछ किया। मेरा मुंह मत खुलवाओ। उनकी, उसकी जो जितनी भी टीम है सारी कमर्शियल रिश्ते पे चलती है। राघव शर्मा ही आज Munawar Faruqui से गला मिलवाया है, जिस चीज को आज तुम डिफेंड कर रहे हो। तुम लोग खा जाओगे अपने क्रिएटर को एक दिन, समझे? गलत को गलत और सही को सही बोलना समझ।
अब इसके बाद Elvish Yadav भी ट्विटर स्पेस में लाइव आए एंड वो भी उनको रिस्पॉन्ड किए। आप खुद सुन लीजिए उन्होंने क्या कहा।
अभी जैसे ही मैच खत्म हुआ तो मैंने देखा Munawar को लेके भी कि भाई तुम तो ऐसे सपोर्ट करते थे, कई अपने भाई हैं वो भी गाली गलौच करते बताए। पर मेरे हिसाब से ना भाई ये देखो ये चीजें गलत है। अब तुम क्या चाहते हो मैं वहां पे क्या मुंह लटका के कुत्ते का सा मुंह लेके घूमता रहूं? चैरिटी मैच था वो। अब अक्षय कुमार भी उसके साथ खेला तो अक्षय कुमार को भी गाली बकोगे तुम के साथ में बैटिंग कैसे कर ली। इंडिया पाकिस्तान का मैच होता है तो उसमें भी इंडिया वालों को गाली बक दो कि पाकिस्तान के साथ मैच, मैच कैसे कर दिया, ये तो एनिमी कंट्री है। आप दूसरी फील्ड पे जाते हो, जर्सी पहनते हो किसी क्रिकेट की, तो आपको काफ़ी चीज़ें भूलनी पड़ती हैं और वो दिखाना पड़ता है स्पोर्ट्समैनशिप कि हम यहाँ पे गेम खेलने आए, ना कि एक दूसरे के ऊपर हेट्रेड निकालने आए। मेरे को बड़ी गलत चीज़ लगी, वो वाला कार्ड आ गया कि भाई ये तो हिंदू बनता था, अब देखो इस हिंदू को ये हो गया। अब किसी से मिलने से, किसी से दो बात आराम से करने से तो मुझे तो लगता कि मेरे हिंदू होने पे कोई फ़र्क पड़ता। कटारिया को मैं अपना भाई मानता हूँ। कटारिया कोई ऐसी चीज़ करेगा जो मेरे को पसंद नहीं आएगी, फॉर एग्जाम्पल, तो मैं दुनिया भर में बैठ के ढिंडोरा थोड़ी पीटूंगा कि कटारिया को गाली बकने लग जाऊँ, कटारिया के फैन क्लब्स को गाली बकने लग जाऊँ, जस्ट बिकॉज मेरे को उसकी वो चीज़ पसंद नहीं आई। एक साइड आप बोलते हो कि भाई भाईचारा हम रखते हैं, हम बहुत बढ़िया भाई हैं, दूसरी साइड पूरी दुनिया के आगे गाली गलौज चल रही है। ये चीज़ मुझे समझ ही नहीं आई और मुझे अच्छा भी नहीं लगा।
बट randomsena फिर उनको रिस्पॉन्ड करते हुए ये ट्वीट किए, धर्म अबव एवरीथिंग। एंड फिर उन्होंने अपना एक पुराना ट्वीट शेयर किया जहां पर ही वाज रियली हैप्पी, उन्होंने elvish को बहुत सपोर्ट किया था during Bigg Boss and he said कि I cried that day, didn't expect the hate today what I am getting, karma will do its work, जय श्री राम। एंड वो elvish आर्मी को भी बोल दिए कि आपका और मेरा साथ यही तक था, I am sorry from my side, जाने अनजाने में अगर मैंने कोई हार्श वर्ड यूज किया हो तो you guys and Elvish जहां भी रहो जैसे भी रहो खुश रहो, प्लीज अनफॉलो मी, ये मेरा आप लोग के साथ लास्ट इंटरेक्शन है। जिसके बाद elvish की तरफ से ये ट्वीट आया, खोट निकालने बैठोगे तो हर चीज में खोट निकल जाएगी, प्यार मोहब्बत से रहो और आगे बढ़ो। जिसके नीचे randomsena रिप्लाई दिए, Munawar को गले नहीं लगना चाहिए था, धर्म से बड़ा पैसा नहीं होता, गलत को ना एक्सेप्ट करना ईगो के कैटेगरी में आता है। फिर वो ये भी ट्वीट किया, भाई elvish बायो चेंज कर लो, सेक्युलर हिंदू अच्छा लगेगा आपके अकाउंट पे, एंटी हिंदू Munawar के गले लगा के हंसने के बाद। अब ये सब Controversy के बीच में Maxtern भी आए एंड वो थोड़ा सा ट्रोल किए elvish yadav को। फर्स्ट ऑफ ऑल उन्होंने ये वाला वीडियो पोस्ट किया था उनका,
हर आदमी दोगला है, हर आदमी। तो भाई यही है, अपने काम से काम रखो साड़ा।
जिस पर elvish उनको स्ट्रेट अवे रिप्लाई देते हुए बोल दिया भाई तू दिल्ली ही रहता है, सोचा याद दिला दूं। एंड Maxtern उनको रिस्पॉन्ड किए थैंक्स भाई। उसके बाद Maxtern ने elvish के साथ एक चैट दिखाया जहां पर elvish अपना कुछ एड्रेस दिए थे एंड Maxtern लिखे थे नोटेड। फिर elvish उनको आगे से बोले थे टाइम से पहुंच जाइयो एंड वो बोले थे okay. And literally next tweet में Maxtern दिखाया कि वो elvish के पास जा रहे हैं एंड इनडायरेक्टली elvish के तरफ से भी इंस्टाग्राम में ये वाला स्टोरी आ गया on my way to question mark. अब जैसे ट्वेल्व थर्टी हुआ बहुत लोग अपडेट्स मांगने लगे कि क्या हुआ भाई, कुछ अपडेट्स क्यों नहीं आ रहे, इन लोग दोनों मिले कि नहीं। तो फिर अचानक से elvish अपने इंस्टाग्राम में ये स्टोरी अपलोड किया जहां पर वो थम्स अप कर रहे हैं with the caption work done. And फिर कुछ ऐसे स्पेक्यूलेशंस आने लगे कि as per sources Maxtern is now in hospital, but no this is not fully true, क्योंकि Maxtern इसके बारे में अपने तरफ से ही अपडेट देते हुए ये कहे।
भाई साहब जान से मारने की धमकी दी गई है और मैं तो अकेला था, लेकिन elvish भाई साथ में बहुत सारे बंदे लाए थे। तो इसकी ना मैं फुल वीडियो सुबह डालता हूँ, अच्छे से सब देखना क्या हुआ, हमारे पास भी रिकॉर्डिंग है। तो मैं तो फिलहाल ठीक हूँ, बस यहाँ पे चोट आई है, वो भी ये आठ लोगों से लड़ने के बाद आई है। कितने थे, आठ या बारह?
आठ दस थे।
आठ दस थे, हाँ ठीक है।
नाउ जब से ये वाला ट्विटर में Controversy स्टार्ट हुआ elvish, randomsena, Maxtern वाला, उसको देखते हुए Munawar अपने स्टोरी में ये वाला वीडियो पोस्ट किया जिसमें कि आप लोग देख सकते हो कि वो थोड़ा सा काइंड ऑफ टॉन्ट कर रहे हैं कि उनको ये Controversy देखकर मजा आ रहा है एंड वो पॉपकॉर्न खा रहे हैं। लेकिन इसके बाद वो elvish के ट्वीट को रिप्लाई करते हुए हार्ट वाला इमोजी जरूर डाले। बट गेस व्हाट गाइस, यहां से Munawar और uk07 rider का Controversy स्टार्ट हो गया। भाई ऑलरेडी इतना सीन चल ही रहा था, बट इसके बीच में uk07 rider open challenge दे दिया Munawar को, आप खुद सुन लीजिए।
तो यार अभी ना इंटरनेट देख रहा था मैं एंड ये elvish भाई वाला मैटर बहुत बड़ा बन चुका है। अब जो हो गया वो हो गया, बट मेरे को ना ट्विटर पे बहुत सारे लोग munawar की स्टोरी टैग कर रहे थे, घर पे बैठ करके पॉपकॉर्न खा रहे हैं। भाई स्ट्रेट तेरे को टैग करके स्टोरी डाल रहा हूँ munawar, अगर पिछवाड़े में दम है ना भाई तो ये ऑनलाइन गैंगस्टर बनना, ऑनलाइन ट्रॉल करना छोड़ दे। One we one boxing fight के लिए तेरे को चैलेंज कर रहा हूँ, और अगर एक्चुअल में दम है ना भाई, ये fake gangster fake troll internet पे बंद कर और वहाँ मिल, वहाँ बताता हूँ मैं तेरे को सिस्टम क्या होता है।
एंड ये बॉक्सिंग मैच वाले सीन के ऊपर रिएक्ट करते हुए fukra insaan भी लिख दिया बॉक्सिंग मैच कराओ जल्दी। बट यहाँ coming back to Elvish versus Randomsena, तो इसके बाद randomsena की तरफ से कुछ ऐसे ट्वीट्स भी आए जहां पर वो अपने ऑडियंस से अर्ज कर रहे थे कि elvish yadav को अनफॉलो करो एंड एक हैशटैग रन करो शेम ऑन elvish. वो कुछ और भी उनके पुराने controversial photos and videos post करना चालू कर दिए, जिसके बाद ट्विटर में नंबर वन ट्रेंड स्टार्ट हो गया hashtag shame on Elvish. But इसके काउंटर में उनके फैंस भी ऐसे कुछ ट्रेंड्स चलाने लगे जैसे कि लव you elvish yadav, जिस पर रिएक्ट करते हुए randomsena बोल दिए पेड पीआर चालू, आठ lakh has been given to the PR team for multiple positive trends for our Elvish Yadav. भाई अपना इतना इगोइस्टिक है कि पैसे फूक देगा लेकिन माफी नहीं मानेगा। Then वो कहे roaring at number one without any paid PR. और फिर वो एक और ट्विटर स्पेस चालू किए एंड उन्होंने ये कहा,
हम शुरू से elvish yadav को सपोर्ट करते आए और जब वो गलत किया तो बोलने की कुवत रखते हैं। मेरे जैसा दोस्त होना चाहिए कि गलत पे गलत का सिखाए, समझाए, जब नहीं समझे तो फिर फोर्सफुली समझाए कि गलत कर रहे हो। और तुम देखना भाई, डाउनफॉल आएगा elvish yadav का अगर वो अपनी गलतियों को नहीं सुधारेगा तो। अगर वो राघव शर्मा जैसे लोगों के चक्कर में लिपसिंग करेगा। इसको सच्चा दोस्त बोलते हैं कि जो सच्चे राह पे ले जाए, कि बढ़िया चीज सिखाए कि भाई तुम अपना इमेज रीबिल्डिंग करो, लिपसिंग मत करो, सट्टा प्रमोट मत करो, एंटी हिंदू munawar से मत मिलो। क्या बोला था elvish उसमें कि क्रिटिक करना, क्रिटिसाइज करना, तो क्रिटिसाइज तो किए थे भाई, कहाँ माने तुम तुम तो उल्टा ईगो में आए हुए हो। कुछ भाई लोग बोल रहे हैं भाई डीएम कर देते, डीएम किए भाई, भीख मांग के डीएम किए कि भाई अभी भी टाइम है, आ जाओ वापस, आ जाओ वापस, गलती हो गया मान लो भाई, पैसा ही सब कुछ नहीं होता है, चैरिटी का बहाना।
बट यार टॉकिंग अबाउट ट्रेंड्स, तो जो uk07 rider versus Munawar वाला सीन हुआ था उसके बाद munawar के फैंस uk07 rider के अगेंस्ट कुछ ऐसे ट्रेंड स्टार्ट कर दिए थे। अब इस पूरे सीन को देखकर लक्ष्य को अच्छा नहीं लग रहा था तो उन्होंने ये ट्वीट किया, टू इयर्स बैक मैंने भुवन बाम से पूछा था ट्विटर पे एक्टिव क्यों नहीं हो आप, तो उन्होंने रिप्लाई दिया करियर और मेंटल स्पीस के एल लगाने हो तो ट्विटर पे एक्टिव हो जाना, today my Twitter feed proved it. यहाँ साला कमेंट सेक्शन से पोकिंग स्टार्ट होती है और दो बंदों के बीच इन रियल लाइफ आग लग जाती है। So called Twitter fans are the root cause of everything, F this app. सही में यार ये चीज इतना ज्यादा एस्केलेट हो गया कि रियल लाइफ तक इसका इंपैक्ट पड़ गया यार। तो इस चीज पर आपका क्या पर्सनल ओपिनियन है मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। एंड अभी इसके ऊपर और भी बहुत सारे अपडेट्स आएंगे, अगर आपको जानना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले manoj dey के बारे में। तो manoj dey इस यूट्यूबर से बिल्कुल भी खुश नहीं थे। जहां गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल उन्होंने अपने इंस्टाग्राम में अचानक से ये स्टोरी अपलोड किया, जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर, देशभक्ति के नाम पर व्यूज छापने वालों का क्या कहोगे आप? ये लोग अलग ही मैनिपुलेशन वाला गेम खेलते हैं। तिरंगा का नाम लेके पब्लिक को अपने तरफ कर लो, उतना ही देशभक्ति है। तो ओलंपिक में जाकर मेडल लाओ यार। यूट्यूब पर देशभक्ति के नाम से व्यूज लेना, मोनेटाइज करके पैसा कमाना कैसा देशभक्ति है? एंड वो किस एग्जैक्ट यूट्यूबर के हरकत के बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं, इसके बाद उन्होंने एक्सप्लेन किया, आप खुद सुन लीजिए।
बंदा आया था कुछ दिन पहले हमारे घर के सामने, ठीक है, वो पैदल यात्रा करता है तिरंगा लेकर के। तो उससे पहला तो मेरा ये सवाल है कि तिरंगा लेकर अगर वो पैदल यात्रा कर रहा है, भारत भ्रमण कर रहा है, तो उससे देश का क्या फायदा हो रहा है? वो तो अपना फायदा के लिए वो कर रहा है, देश का नाम से, तिरंगा के नाम से व्यूज लेना, मोनेटाइज करके पैसा कमाना। अगर आपको उतना ही देशभक्ति है तो आप ओलंपिक में जाओ, मेडल वगैरह ले आओ, तो देश का नाम होगा, पहला चीज़। सेकंड नंबर, वो घर पर आए हैं, मैंने उनको बुलाया नहीं है। एक तो मैंने डेढ़ साल पहले वीडियो बना करके मना कर रखा कि आप मेरे घर पे मत आओ, तो मैंने आपको जब बुलाया नहीं, इन्वाइट किया नहीं, फिर भी आप आए। इसके बाद वो बंदा मेरे घर पे आया, मेरे घर पे मेरे अंकल ने बताया कि वो घर पे नहीं है और बोला कि विदाउट परमिशन वीडियो मत बनाइए। गलत कुछ तो नहीं बोला, विदाउट परमिशन आप किसी का घर का वीडियो कैसे बना सकते हो? आप मेरे घर का गेट का जो एक छेद है उसमें कैमरा घुसा दे रहे हो। अपना माँ बहन है मेरा घर में, लेडीज़ है, फैमिली है, आपको मैंने परमिशन दिया था कि मेरे घर का वीडियो बनाओ। मेरे घर वाले ने जब बोल दिया कि घर पे नहीं है तो उस पर बात पे भरोसा नहीं है। आप खुद बोल रहे हो कि नहीं वो घर पे ही था, मेरे से मिला नहीं, बहुत घमंडी हो गया है। भाई आपसे मिलेंगे तो घमंडी नहीं है और नहीं मिले तो घमंडी है। क्यों मिलने का ठेका ले रखा क्या मेरा?
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले sourav joshi के बारे में। तो क्या sourav joshi ये बॉलीवुड मूवी में थे? वेल गाइस, एक बॉलीवुड मूवी के सीन को देखकर बहुत लोग sourav joshi को जाकर बोलते थे कि आप इस मूवी में हो। तो फाइनली इस चीज पर रिएक्ट करते हुए उन्होंने अपने लेटेस्ट वीडियो में ये बोला।
लोगों को लगता है मैं फुकरे मूवी में हूँ। ये देखो मैंने सर्च किया तो फुकरे मूवी में एक, एक क्लिप है, ये चश्मे वाला लड़का नहीं है। लोगों को लग रहा था मैं हूँ तो लोग मुझे टैग कर रहे थे, बट ये मैं नहीं हूँ गाइस। लोग मुझे टैग भी करते रहते थे और लोगों ने सर्च भी किया, देखो तो ऐसा कुछ भी नहीं गाइस। मेरे जैसे दिखने वाले बहुत लोग हैं जो चश्मा लगाते हैं, लंबे बाल हैं, तो वो सेम सेम लगते हैं, इसीलिए आप लोगों को लगता है।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले बीजीएमआई के बारे में। तो क्या बीजीएमआई गेम फिर से बैन होने वाला है? जी हाँ गाइस, आप लोगों को तो पता ही होगा कि बीजीएमआई गेम काफी बार बैन अनबैन हो चुका है इन द पास्ट, बट फिर से अकॉर्डिंग टू सम रिपोर्ट्स बताया जा रहा है कि ये बैन हो सकता है। एक रिपोर्ट क्लेम कर रहे हैं कि cyber security division of Indian government जो है वो लोग रिकमेंड किए हैं to discontinue BGMI. Main reasons भाई ऑफकोर्स सिक्योरिटी है, जिसकी वजह से वो ऑलरेडी बैन हो चुके हैं एक बार। बाकी एक और एग्जाम्पल दिया गया था वो सीमा हैदर केस से रिलेटेड, इसके वजह से कुछ illegal entries of a foreign national हो जा रहा है इनटू इंडिया। बाकी अभी तक कुछ ऑफिशियल नहीं है, ये बस रिपोर्ट्स है, कुछ ऑफिशियल न्यूज आएगा तो मैं आप लोग को जरूर बताऊंगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक फ्लाइट से रिलेटेड वायरल फोटो के बारे में। तो गाइस इंडिगो फ्लाइट से रिलेटेड ये वाला फोटो वायरल जाने लगा, जहां पर भाई लिटरली सीट का क्वेश्चन ही नहीं है। तो लोग ये चीज को देखकर हैरान हो गए भाई कि फ्लाइट में इतना पे करके हम लोग जा रहे हैं, वहां पर सीट भी नहीं मिल रहा है। तो कुछ ऐसे सरकास्टिक कमेंट्स आने लगे, looks like they have started BYOS, bring your own seat model, it's user friendly and save cost too. फिर किसी ने कहा कि I hope उन्होंने वेब चेकिंग के दौरान जीरो रुपीज चार्ज किया होगा सीट के लिए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक वुमेन के शॉकिंग स्टोरी के बारे में। तो गाइस मुंबई से वाला स्टोरी आ रहा है, जहां पर एक वुमेन फेक आरबीआई ऑफिशियल बनके अपने रिलेटिव को जाकर ही चीट कर दिया ऑफ 96 लाख रुपीस। जहां गाइस बताया जा रहा है कि ये आरबीआई ऑफिशियल बनकर गई थी अपने रिलेटिव के पास जो कि फिजिकली चैलेंज्ड है। वो उनको बोल रही थी अगर आप इसमें पैसा इन्वेस्ट करोगे तो आपको two lakh rupees monthly interest मिलेगा, but of course it was a scam and वो उनका पैसा हड़प ली। सो या तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो first of all DMN रॉफ FF ने कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, then एस्ट्रोकिड कोबी ने कंप्लीट कर चुके हैं two million subscribers and finally XXXTentacion ने कंप्लीट कर चुके हैं forty million subscribers. So many many congratulations to all of them. तो चलिए अब कुछ इंटरनेशनल स्टोरीज के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले Jake Paul versus Mike Tyson boxing match के बारे में। जी हाँ गाइस, आपने बिल्कुल सही सुना कि जेक पॉल और माइक टाइसन के बीच में एक बॉक्सिंग मैच होने वाला है। नेटफ्लिक्स की तरफ से ये ऑफिशियल स्टेटमेंट आया जहां पर उन्होंने बताया कि जुलाई ट्वेंटिएथ को उनके प्लेटफॉर्म में ये फाइट को स्ट्रीम किया जाएगा। अब बहुत सारे लोगों के मन में सवाल आने लगा कि क्या ये फ्री होगा या फिर हम लोग को नॉर्मल बड़े बॉक्सिंग मैचेस जैसे पे करना होगा। तो इसके ऊपर भी क्लैरिफिकेशन देते हुए जेक पॉल अनाउंस किए कि it will be absolutely free for the Netflix subscriber. भाई साहब बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि माइक टाइसन का एज 57 हो गया है तो ये थोड़ा सा अनफेयर फाइट हो सकता है, but still he is Mike Tyson यार, चाहे जितना भी एज हो जाए उनका स्किल्स तो भाई भयंकर है। एंड यार टॉकिंग अबाउट बॉक्सिंग मैचेस, तो चलिए बात कर लेते हैं Elon Musk versus Mark Zuckerberg के बारे में। तो कुछ महीनों पहले शायद आप लोगों को याद होगा इलॉन मस्क और मार्क जकरबर्ग के बीच में बात चल रहा था of a boxing fight, but क्या इलॉन इसको स्टिल लड़ना चाहेंगे? बेसिकली किसी ने एक ट्वीट किया था जहां पर वो बात कर रहे थे इसी फाइट के बारे में एंड नीचे उन्होंने रिप्लाई करके बोला I am ready to fight Zuck anywhere any time with any rules. मतलब कि भाई वो आज तक रेडी है इस चीज के लिए। बाकी टॉकिंग अबाउट मार्क जकरबर्ग, तो आप लोगों को पता ही होगा रिसेंटली मेटा का एक बहुत ही बड़ा आउटेज हुआ था जिसकी वजह से उनके सारे सोशल मीडिया एप्स डाउन हो गए थे for a lot of time, but during that time Twitter was up and उनका सर्वर्स क्रैश नहीं हुआ था, जिसको लेकर एक ट्विटर यूजर्स उनके अगेंस्ट बहुत सारे मीम्स बना रहे थे जैसा कि आप देख सकते हो। बट अपेरेंटली व्हाट्सएप का जो ऑफिशियल अकाउंट है वो ये सब मीम से ऑफेंड हो गए एंड उन्होंने ये फोटो पोस्ट करके दिखाया कि वो उनको ब्लॉक कर दिए। तो चलिए अब फाइनल स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले स्ट्रीमर ट्रेन रेक के बारे में। तो स्ट्रीमर ट्रेन रेक ने क्लेम किया कि वो मंथली एक टाइम में 25 मिलियन डॉलर्स कमाते थे। भाई I am not kidding, basically he is a gambling streamer and वो अपने स्ट्रीम्स में बहुत पैसा लगाते थे और बहुत कमाते भी थे। तो रिसेंटली जब वो एडन रॉस के स्ट्रीम में गए थे वहां पर उन्होंने क्लेम किया कि वो मिलियंस ऑफ डॉलर्स मंथली कमाते थे एक टाइम पे। आप खुद सुन लीजिए।
I was making $25 million a month. Like, what the f- do you expect?
What?
Those were crazy days. Yeah, in those cracked out days when I was streaming 350 hours a month, I was getting between 15 and 30 mil a month.
तो या तो चलो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना। वीडियो के लिए अगर आपको कुछ news वगैरह भेजना है तो news सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाकर आप भेज सकते हो, तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। एंड या ऐसे ही सपोर्ट करते रहना यार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.